मेरे पहरे देश्वासियों इस महीने एक और महत्वपन अभ्यान के दस साल पूरे हुए हैं इस अभ्यान की सब्रता में देश के बड़े उद्योगों से लेकर छोटे दुकानदारों तक का योगदान शामीर है मैं बात कर रहा हूं मेक इन इंडिया की आज मुझे देखकर बहुत खुशी मिलती है कि गरीब मध्यमबर्ग और MSM इसको इस अभ्यान से बहुत फाइदा मिल रहा है इस अभ्यान ने हर वर्ट के लोगों को अपना टैलेंट सामने लाने का आउसर दिया है आज भारत मैनुफेक्टरिंग का पावर हाउस बना है और देश की उवाशक्ति की वज़े से दुनिया भर की नजरे हम पर है है ओटो मोबाइल्स हो टेक्स्टाइल्स हो एवियेशन हो इलेक्ट्रोनिक्स हो या फिर डिफेंस हर सेक्टर में देश का एक्सपोर्ट लगातार बढ़ रहा है देश में FDI का लगातर बढ़ना भी हमारे मेकिन इंडिया की सफ़ता की गाथा कह रहा है अब हम मुक्रूप से दो चीजों पर फोकस कर रहे हैं पहली है क्वालिटी यानि हमारे देश में बनी चीजें ग्लोबल स्टेंडर की हो दूसरी है वोकल फोर लोकल यानि स्थानिय चीजों को जादा से जादा बढ़ावा मिले मन की बात में हमने हैश्टेक माई प्रोडक्ट माई प्रैड की भी चर्चा की है लोकल प्रोडक को बढ़ावा देने से देश के लोगों को किस तरह से फाइदा होता है इसे एक उधार से समझा जा सकता है महाराष्ट के भंडारा जिले में टेक्स्टाइल की एक पुरानी परंपरा है भंडारा टसर सिल्क हैंड लूप टसर सिल्क अपने डिजाइन रंग और मजबूति के लिए जानी जाती है बंडारा के कुछ हिस्सों में पचांस से भी अधिक सेल्फ हेल्फ ग्रूप इसे समरक्षित करने का काम में जुटे हैं इनमें महिलाओं की बहुत बड़ी भागिदारी है यह सिल्क तेजी से लोगप्रिय हो रही है और स्थानिय समुदायों को ससक्त बना रही है और यही तो मेक इन इंडिया की स्पिरिट है साथियों त्योहारों के इस मौसम में आप फिर से अपना पुराना संकल्पी जरूर दोराईए कुछ भी खर देंगे वो मेड इन इंडिया ही होना चाहिए कुछ भी किप्ट देंगे वो भी मेड इन इंडिया ही होना चाहिए सिर्म मिट्टी के दिये खरीदना ही वोकल फो लोकल नहीं है आपको अपने ख्षेत्र में बने स्थानिय उत्पादों को जादा से जादा प्रमोट करना चाहिए ऐसा कोई भी प्रोडक्ट जिसे बनाने में भारत के किसी कारिकर का पसीना लगा है जो भारत की मिट्टी में बना है वो हमारा गर्व है हमें इसी गवरों पर हमेशां चार चान लगाने है हमें बना है